एक वाइबरंसी के साथ संगठन को सेवा के काम में जूड़ा और मैं तो आप सबको आगरा करता हूँ कि हमारा जो डॉक्युमेंटेंशन है सेवा ही संगठन है इस सूत्र का उसको आप जरूर देखें तो आश्चरे जनक तरीके से एक रादनितिक दलका संगठन की इस प्रक सकता है उसका ज्वलंत उदाहन बारतिय जनता पार्टी ने नड़्डा जी के अध्यक्स्ता में देश के सामने रखा दुनिया के सामने भी रखा उनकी राष्टी अध्यक्स्ता में ही हमने बिहार में सबसे ज़्यादा स्ट्राइक रेट प्राप्त किया महराष्ट में भी एंडिये को घिन ले तो हम फिर से चून कर आए हरियाना में भी हमारी सरकार बनी इसके बाद उत्रपदेश, उत्राखन, मनिपूर, आसाम, गुजराथ इस सब जगे भारतिय जनता पार्टी ने एक बहुत बड़ी सफलता हसिल की है बंगाल के अंदर भारतिय जनता पार्टी ने तीन सीट से सतत्तर सीट का बहुत बड़ा फासला एक ही पांच साल में तई किया और हम तामिलाड और दक्सिन के राज्यों में भी तेलंगाना में भी एक ताकात बनकर धीरे धीरे शैन शैन उभर कर आ रहे हैं उत्तर पूर्व के सभी राज्यों में हमारी सरकारे तो बनी थी परन्तु संगठन का विस्तार बाकी था नड़ा जी की अध्यक्स्ता में हमने उत्तर पूर्व के नौर्थिस्ट के सभी राज्यों में संगठन को नीचे पहुँचाने में हमने बहुत बड़ी सफलता प्र जानते हैं गुजरात के अंदर 156 सिटों के साथ गुजरात ने चुनाव के सभी रेकोर्ड तोड़ते हुए 53 प्रतिसत मत और 156 सिटों के साथ हमने प्रचंड विजय हासिल किया मोदी जी का जो करिश्माई नेत्रुतों है जो लोक प्रियता है वो लोक प्रियता को मत में परिवर्थित करने में और मत को मत गान मतग तक पहुँचाने में नड़ा जी का नित्रुत में संगठन का बहुत बड़ा योगदान रहा है, मोदी जी की लोगप्रियता को पूरे देश भर के अंदर इसको आधार बना कर भारतिय जनता पार्टी के काम को विश्तार करने में भी उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है सरकार की योधनाओं और सरकार के कारेक्रम और विशेशकर किसान कल्यान के कारेक्रमों को हर किसान तक हर जन जन तक पहुचाने में स्री नड़ा जी ने बहुत महतोपून भूमिका नुबाई है उनके कारेकाल में 120 से ज्यादा विधान सबाओं के चुनाओं हुए है इसमें से 73 विधान सबा के चुनाओं में भारतिय जनता पाटी की जीत हुई है तेलंगाना बंगाल में एक सांदार माहोल खड़ा करने में भी हमें बहुत सफलता प्राप्त हुए जम्मू कस्मिर में BDC के इलेक्षन हो या देश भर में हुए स्थानिय इकाई के चुनाओं हो सब में भारतिय जनता पाटी ने यस प्राप्त किया है उनके नेत्रूतों में बुथ ससक्तिकरण अभियान के तहट एक लाग तीस अजार बुथों को मजबुत करने का भी काम किया गया लोकसबा प्रवास योजना बना कर हर कारेकरता को लोकसबा प्रवास योदना के अंदर जोडा हर घर तिरंगा को बारतिय जनता पाठी के हर कारेकरता ने जन जन तक पहुँचाने के साथी राष्ट्र भक्ति को और तिरंगा के सनमान को हर जन के मन में पुना जागरित करने में बहुत बड़ी भूमी का निभाई है सेवा ही संगठन और मोदी जी के जन्मदिन को जोड़ कर सेवा का पखवाड़ा ये दोनों कारेकरम सेवा ही संगठन और कोवीड के वक्त कारेकरम लिया गया और सेवा पखवाड़ा निरंतर भारतिय जन्ता पार्टी मनाती है उनको नीचे तक पहुँचाने में बहुत बड़ी काम्याबी नड़ा जी के नित्रूतों में हुई है मन की बात को भी जन का कारेकरम बनाने में भारतिय जन्ता पार्टी के संगठने बूत स्तर पर मन की बात को सुनने का जो कारेकरम बनाया इसको हम नीचे ले गए हैं और देश भर में एक विजय संकल्प सभाएं और अपना बूत सबसे मजबूत इन दो अभ्यान हमेशा के लिए भारतिय जन्ता पार्टी के इतियास में नड़ा जी की भारतिय जन्ता पार्टी को देन के रूप में जाने जाएंगे मुझे विश्वास है कि मोदी जी के नेतुरतों में नड़ा जी के संगर्णात मक नेतुरतों में 19 से भी ज्यादा बड़े भारतिय जन्ता पार्टी चून कर आएगी और मोदी जी फिर से इस देश के प्रधान मंतरी बन कर इस देश का नेतुरतों